वैसे तो मांगता रो रो नए नए जूता, लेकिन तू मेरी माता जी के पैर क्यों नहीं छूता? लड़के ने कहा, पापा आपको बहुत है आपा, छः महीने से कह रहा हूँ अभी तक नहीं लाए जूते, मैं तो कभी कभी छूता भी हूँ, आप मेरी माता जी के पैर तो कभी नहीं छूते। मैं तो छूता हूँ, मैं तो कभी कभी छूता भी हूँ, आप मेरी माता जी के पैर तो कभी नहीं छूते।
हमारे बीच में आज एक ऐसे कवि हैं जिनके नाम में सिंह लगा है। सिंह अक्सर वीर रस के कवियों के नाम में लगा होता है। श्रीकांत जी, एक कवि मुझे मिला उस दिन, मैंने पूछा क्या नाम है भाई, तो बोला शेर सिंह। मैंने कहा पिताजी का नाम? बोले शमशेर सिंह। बोले बाबा का नाम? बोले सवा शेर सिंह। तो मैंने कहा गली में क्यों नहीं जा रहा? बोले वो कुत्ता हटा दो, कुत्ता बैठा है ना। तो इन्होंने क्या किया है कि अपने नाम में नाम में सिंह तो लगाया है, लेकिन वीर रस की कविता नहीं लिखी। इन्होंने शानदार व्यंग्यों की रचना की है जो आपको हंसाएंगे, गुदगुदाएंगे, आपको उस लोक में ले जाएंगे जहां पर आप आनंद से सराबोर हो सके। मैं पहली बार जो हमारे बीच में आए हैं Kamlesh Dhurandhar जी, उन्हें आमंत्रित कर रहा हूं। एक बार जोरदार तालियां बजाकर धुरंधर जी को आमंत्रित करिए। आए।
वही मनोज भाई ने बुलाया है, तो उन, वो बोली कहना ऐसा करो चलो मत जाओ। तो हमने कहा नहीं, वादा किया जाना तो पड़ेगा। कहना अच्छा ठीक है, वादा किया जाना पड़ेगा, जाओ, लेकिन अगर पढ़वाऊँ तो पढ़ लेना, और अगर न पढ़वाऊँ तो चुपचाप घर चले आना, जान है तो जहान है। ये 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 स्थिति महिलाओं की है। तो हमने वादा करके, हम वादा करके आए हैं, हमने कहा थे हम पंगा नहीं लेंगे, क्योंकि हम तो उनका वीडियो देख चुके हैं। वीडियो में ऐसा था कि ये हमारे मनोज भाई सीमा जी से पूछ रहे हैं कि ऐसा है कि आप लोग अपहरण भी करती हैं, आपके गैंग में होता है। तो उन्होंने कहा नहीं करना पड़ता है भाई, बंदूकों की व्यवस्था है, कारतूसों की व्यवस्था है, इसके लिए एक बड़े आदमी का हमें अपहरण करना पड़ता है, इसीलिए व्यवस्था होती है। तो इन्होंने कहा कि आपने किसी गरीब आदमी का अपहरण किया? कहीं नहीं, गरीब आदमी का अपहरण नहीं किया है, कभी नहीं किया, बड़ों करना पड़ता, मजबूरी में करना पड़ता। तो हम इनसे पंगा इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि अगली बार मान लिया फिर सीमा जी का इंटरव्यू हो और फिर ये कहें क्या किसी कवि का किया है नहीं किया, वो कहेंगे नहीं किया, ये कहेंगे ऐसा करो कर लो, एक हास्य कवि है उसका कर लो, इसलिए पंगा तो लेने नहीं है। देखें हमारे बहुत अच्छे देश के बड़े कवि आज संचालन कर रहे हैं भाई कुमार मनोज जी। चुनाव आने वाले हैं, चुनाव में क्या स्थिति होती है कि राजनीति में माफियाओं की अपेक्षा, राजनीति में माफियाओं की अपेक्षा ये फिल्म वाले बहुत अच्छे हैं, सीधे हैं, सच्चे हैं, माना इस क्षेत्र में भी बच्चे हैं। राजनीति में माफियाओं की अपेक्षा ये फिल्म वाले बहुत सीधे हैं, सच्चे हैं, माना इस क्षेत्र में भी बच्चे हैं। अरे कुछ दिनों के बाद दक्ष हो जाएंगे, पाँच साल संसद की नदी में रहेंगे मगरमच्छ हो जाएंगे, पाँच साल संसद की नदी में रहेंगे मगरमच्छ हो जाएंगे, पाँच साल संसद की नदी में रहेंगे मगरमच्छ हो जाएंगे। एक बुजुर्ग व्यक्ति ने बतलाया, एक बुजुर्ग व्यक्ति ने बतलाया, 200 साल पहले दिल्ली में एक पेड़ था। एक बुजुर्ग व्यक्ति ने बतलाया, 200 साल पहले दिल्ली में एक पेड़ था, उसी पेड़ के नीचे लुटेरे लूट का आपस, उसी पेड़ के नीचे लुटेरे लूट का माल आपस में बराबर बराबर बांटते थे। लुटेरे लूट का माल आपस में बराबर बराबर बांटते थे। हमें लगता है उस बुजुर्ग व्यक्ति की बातों में सच्चाई हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि आज उसी स्थान पर हमारे देश की पार्लियामेंट है, क्योंकि उसी स्थान पर हमारे देश की पार्लियामेंट है, क्योंकि आज उसी स्थान पर हमारे देश की पार्लियामेंट है, उसी स्थान पर हमारे देश की पार्लियामेंट है। देखिए सड़कें अच्छी लगी, एक और सड़का दे रहा हूँ। आजकल आप देख रहे हैं समाज में जगह जगह रसीद बुक लिए टहले, रसीद ले लो, रसीद जो है रसीद ले लो। एक बार हमारे पास सज्जन आए कि एक समाज सेवी ने हमसे कहा रसीद लीजिए, एक समाज सेवी ने हमसे कहा रसीद लीजिए, एक भ्रष्ट नेताजी चल बसे हैं, उनके अंतिम संस्कार के लिए कम से कम दस रुपये दीजिए। एक एक समाज सेवी ने हमसे कहा रसीद लीजिए, एक भ्रष्ट नेताजी चल बसे हैं, उनके अंतिम संस्कार के लिए कम से कम दस रुपए दीजिए। हमने कहा भ्राता श्री सौ रुपए ले जाइए और बड़ी खुशी के साथ एक क्या दस नेताओं का अंतिम संस्कार करवाइए। हमने कहा भ्राता श्री, हमने कहा भ्राता श्री, हमने कहा भ्राता श्री सौ रुपए ले जाइए और बड़ी खुशी के साथ एक क्या दस नेताओं का अंतिम संस्कार करवाइए, एक क्या दस नेताओं का अंतिम संस्कार करवाइए। देखें कि मनोज भाई ने अपने बेटे को डांटा, ऊपर से मार दिया चाटा, बोले वैसे तो मांगता रो रो नए नए जूता, लेकिन तू मेरी माताजी के पैर क्यों नहीं छूता। मनोज भाई ने अपने बेटे को डांटा, ऊपर से मार दिया चाटा, बोले वैसे तो मांगता रो रो नए नए जूता, लेकिन तू मेरी माताजी के पैर क्यों नहीं छूता। लड़के ने कहा पापा आपको बहुत है आपा, छः महीने से कह रहा हूँ अभी तक नहीं लाए जूते, मैं तो कभी कभी छूता भी हूँ, आप मेरी माताजी के पैर तो कभी नहीं छूते। मैं तो छूता हूँ, मैं तो कभी कभी छूता भी हूँ, आप मेरी माताजी के पैर तो कभी नहीं छूते, आप मेरी माताजी के पैर तो कभी नहीं छूते। एक छोटा सा व्यंग दे रहा हूँ कि हमारे देश की सरकार कह रही है कि विकास हो रहा है और हमारे देश की जनता को लग रहा है कि विकास कहाँ हो रहा है, कहीं नहीं हो रहा। अब प्रश्न ये उठता है कि गवर्नमेंट कह रही है कि विकास हो रहा है तो कहीं ना कहीं विकास तो अवश्य हो रहा है। विकास कहाँ हो रहा है हम आपको बतलाते हैं। एक छोटा सा व्यंग, आशीर्वाद चाहेंगे, ध्यान चाहेंगे आपका। बहुत प्रेम से आप लोग सुन रहे हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है कि हमने विकास अधिकारी से कहा कितना विकास किया है दिखलाओ, वो बोला विकास देखना चाहते हो तो घर पर चले आओ। हमने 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 विकास अधिकारी से कहा कितना विकास किया है दिखलाओ, वो बोला विकास देखना चाहते हो तो घर पर चले आओ, कार्यालय में सिर्फ बतला सकते हैं, घर आने पर दिखला सकते हैं। कार्यालय में सिर्फ बतला सकते हैं, घर आने पर दिखला सकते हैं। दूसरे दिन जब हम उनके घर पधारे, गेट पर मिल गए चौकीदार राम सहारे, राम सहारे से कहा साहब से मिलवाओ, बोला दस रुपये लाओ।
राम सहारे से कहा साहब से मिलवाओ, बोला दस रुपये लाओ। हमने कहा ठीक है भैया आप ही दस रुपये संभालें। वो बोला आप यहीं पर बरामदे में बैठ जाएं, हम साहब को बुला लें। कुछ देर बाद साहब आए, बोले धुरंधर जी फरमाइए। अरे आप बाहर क्यों खड़े हैं, अंदर आइए। देखा विकास यहाँ शुरू हो रहा है। अरे धुरंधर जी फरमाइए, आप बाहर क्यों खड़े हैं, अंदर आइए। दरअसल छुट्टी के दिन घर का काम निपटा रहा था, कल ही ईरान से कालीन मंगवाई थी, उसको बिछवा रहा था। दरअसल छुट्टी के दिन, दरअसल छुट्टी के दिन घर का काम निपटा रहा था, अरे कल ही ईरान से कालीन मंगवाई थी, उसको बिछवा रहा था। ये जो मकान आप देख रहे हैं, इसको बनवाने में पचास लाख रुपए लगा है, कोई कर्मचारी तक देखने नहीं आया, कौन किसका सगा है। ये जो मकान देखने हैं, इसको बनवाने में पचास लाख रुपए लगा है, कोई कर्मचारी तक देखने नहीं आया, कौन किसका सगा है। अरे धान की फैक्ट्री शहर में धान की फैक्ट्री लगवाई है, बड़ा लड़का वहीं पर बैठता, अच्छी खासी कमाई है। अरे छोटा लड़का बड़े से महान है, शहर के बीचों बीच में शराब की दुकान है, पाँच लाख लगाकर पचास लाख कमा रहा है, मजे में गृहस्थी चला रहा है। पाँच लाख, पाँच लाख लगाकर पचास लाख कमा रहा है, अरे मजे में गृहस्थी चला रहा है। गांव में पाँच सौ बीघा खेती है, अच्छा सा गल्ला देती है। हमने कहा ये विकास आपका है, वो बोले और क्या आपके बाप का है। हमने कहा ये विकास आपका है, वो बोले और क्या आपके बाप का है। हमने कहा हमारा मतलब शहर में कितना विकास किया है। उन्होंने कहा लगता है तुमने हमारी बातों पर ध्यान नहीं दिया है, धान की फैक्ट्री शहर में लगवाई है, ये गांव वाली बात तुम्हारे दिमाग में कहाँ से आई है। धान की फैक्ट्री शहर में लगवाई है, ये गांव वाली बात तुम्हारे दिमाग में कहाँ से आई है। हमने पुनः कहा हमारा मतलब आम आदमी का कितना विकास किया है, राजा ने प्रजा पर कितना ध्यान दिया है। उन्होंने कहा अच्छा आप राजा राम के समय की बात कर रहे हैं। वो बोले अच्छा आप राजा राम के समय की बात कर रहे हैं। अरे आज राम का नहीं माया राम का समय है, आज राम का नहीं माया राम का समय है। पहले अपना पेट भरेंगे, फिर देश का विकास करेंगे, फिर देश का विकास करेंगे, फिर देश का विकास करेंगे। देखें एक छोटा सा व्यंग। जगह जगह हम लोग कवि सम्मेलन में जाते हैं, देखते हैं, स्थिति ये होती है कि जो संयोजक होता है, आयोजक होता है, वो बेचारा पैसा भी खर्च करता है, बड़ी मेहनत कर, करता है। उसके बाद समस्याएं ये होती हैं कि जो पब्लिक आनी चाहिए, जो श्रोता आने चाहिए, वो श्रोता नहीं आ पाते। अगर अपेक्षा होती है कि यहाँ एक हज़ार आदमी है, मालूम है कि पचास बैठे सौ बैठे हैं, ये पूरे देश की समस्या है। तो इस समस्या पे एक संयोजक बेचारा बहुत परेशान हो गया। फिर उसने हम संयोजक ने हमको पत्र लिखा। क्या पत्र लिखा, वो पत्र आपको सुना रहे हैं। देखें, सशर्त कवि सम्मेलन, सशर्त कवि सम्मेलन है।
संयोजक के पत्र बढ़िया होगा।
कि इस साल एक अजीबोगरीब निमंत्रण पत्र आया, पढ़कर माथा चकराया। उसमें लिखा था, कवि जी आप कवि सम्मेलन में आइए, लेकिन शर्त है अपने साथ कम से कम दस श्रोताओं का वश लाइए। लेकिन शर्त है अपने साथ कम से कम दस श्रोताओं का वश लाइए, या श्रोता न मिले तो कृपा करके आप भी मत आइए। यदि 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 श्रोता न मिले तो कृपा करके आप भी मत आइए, क्योंकि हमारे शहर के लोग नाचती हुई नर्तकी को देख सकते हैं, उस पर नोटों की गड्डियां फेंक सकते हैं। शहर के कवि सम्मेलन में नहीं आने वाले हैं, कवि सम्मेलन के आयोजनों को कहते बवाल हैं। अरे ये रिक्शा वालों के नहीं, पढ़े लिखे लोगों के हाल। देखा व्यंग, यहाँ पर व्यंग है, क्योंकि हमारे यह ये पढ़े लिखे लोगों, रिक्शा वालों के नहीं, पढ़े लिखे लोगों के हाल हैं। फिर हमने अपने पड़ोसी से कहा चलोगे, फिर हमने अपने पड़ोसी से कहा चलोगे, वो बोला कहाँ? हमने कहा कवि सम्मेलन। वो बोला यार कवि सम्मेलन के झंझट में क्यों डाल रहे हो, क्या कोई पुरानी दुश्मनी निकाल रहे हो? वो बोला पुरानी, वो बोला कवि सम्मेलन के झंझट में क्यों डाल रहे हो, क्या कोई पुरानी दुश्मनी निकाल रही हो? हमने कहा यदि आप कवि सम्मेलन में चलेंगे तो आपको पचास रुपये घंटे मिलेंगे। हमने कहा, <laughs> हमने लड़ दिया, हमने कहा यदि आप कवि सम्मेलन में चलेंगे तो आपको पचास रुपये घंटे मिलेंगे, जो इस कोरोना काल में कम नहीं है। हम आपके दोस्त हैं, दुश्मन नहीं हैं। जो इस कोरोना काल में, जो इस कोरोना काल में कम नहीं है, अरे हम आपके दोस्त हैं, दुश्मन नहीं हैं। यह चलने का मन बनाओ तो बताओ, नौ श्रोताओं को और ढूंढ कर लाओ। यह चलने का, यदि चलने का मन बनाओ, यदि चलने का मन बनाओ तो बताओ, नौ श्रोताओं को और ढूंढ कर लाओ। भाई साहब बड़ी मुश्किल से दस श्रोता मिले, हम उन्हें लेकर चले। जहाँ जहाँ स्टेशन आई, समोसा खिलवाया, चाय पिलवाई। फिर हमने उन्हें समझाया, जब हमारा नंबर आएगा तभी आप लोग तालियां बजाएंगे, सबसे ऊपर हम ही को उठाएंगे। फिर हमने उन्हें समझाया, फिर हमने उन्हें समझाया कि जब हमारा नंबर आएगा तभी आप लोग तालियां बजाएंगे, सबसे ऊपर हम ही को उठाएंगे। इतना सुनकर एक श्रोता बोला, धुरंधर जी आप चिंता न करें, भगवान चाहेंगे आप जल्द से जल्द ऊपर उठ जाएंगे। इतना सुनकर, इतना सुनकर एक श्रोता बोला, धुरंधर जी आप चिंता न करें, भगवान चाहेंगे आप जल्द से जल्द जल्द ऊपर उठ जाएंगे। जब हमारा नंबर आया तो संयोजक के इशारा करने पर हमारे भी दसों श्रोताओं ने अपना अपना हाथ ऊपर उठाया। जब हमारा नंबर आया तो संयोजक के इशारा करने पर हमारे भी दसों श्रोताओं ने अपना अपना हाथ ऊपर उठाया। रात भर खूब कविताएं चली, हमें खूब वाहवाही मिली, लेकिन प्रातःकाल अजायब हो गया, बिना पेमेंट दिए हमारा संयोजक ही गायब हो गया।